यूपी के मौसम समचार में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं क्लीन न्यूज यूपी जानेंगे यूपी के सभी जिलु के मौसम का हाल तो बिना स्किप किये वीडियो को पूरा देखें चलिए जानते हैं आने वाले दो दिन यानि की आठ और नौ सितंबर को यूपी में उत्तर प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है कहां पर बारिश की संभावना है तो कहां पर बारिश को लेका थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा लेकिन उससे पहले जानते हैं प्रदेश का तापमान यानि की प्रदेश के कौन से इससे में तापमान जादा बना हुआ है कहां पर तापमान कम रिकॉर्ड किया जा रहा है तो आपको बता दे कि प्रदेश की अधिक्ता जिलों में अभी मौसम हलका सा सुहाना बना हुआ है क्योंकि कुछ जिलों में बारिश हुई जिसके बाद रुक रुक कर हो रही बारिश से कई जिलों में मौसम सुहाना है हाला कि कुछ जिले ऐसे हैं जहां पर उमस और गर्मी का एसास लोगों को करना पड़ रहा है क्योंकि धूप खिली है और कभी-कभी बादल चा जाते हैं इसके चलते उमस और गर्मी का एसास भी लोगों को करना पड़ रहा है मौसा व्यग्यानिकों का कहना है कि आने वाले दो दिन में चुटपट बारिश होगी जिसके चलते तापमान में कोई खासा असर नहीं पड़ेगा तापमान ऐसा ही रहने वाला है तो चलिए जानेंगे कि आखिर प्रदेश में आने वाले दो दिन यानि की आठ और नौ सितंबर को किन किन हिस्सों में बारिश होगी तो आपको बता दे कि प्रदेश के कुछ जिलु में बारिश की आश्वनका है आपको बता दे कि 8 और 9 सितंबर को सुबी की कई हिस्सों में भारी बारिश का लाट है और 8 सितंबर को खास्तों पर भारी बारिश और कहीं कहीं पर बिजली गिनने की आश्वनका भी पनी हुई ह 9 सितंबर तक लगाता बारिश होने की आश्वन का है खलकी या फिर बूना बांदी वाली बारिश से मौसम खुशनमा रह सकता है यूपे में दो दिन भारी बारिश का अलट है आकाशी बिजली गिनने का डर भी है आपको बतारे की खासतोर पर बांदा, लखिमपुर, खीडी, रामपुर, बरेली, पीली भीत, महोबा, ललितपुर और आसपास के लाकों में भारी बारिश होने का अलट मौसम विवाग में जारी किया है आकाशी बिजली से सतर के रहनी की संभावना और चेतावनी भी मौसम विवाग में जारी की है मौसम विवाग का कहना है कि कई जगा वज़पात होता सकता है इसके चलते लोग अपने घरों में ही सुरक्षित रहे आये जानेंगे कि कहां पर कितनी बारिश हुई और बीते 24 घंटे के द्वारान किन किन हिस्सों में बारिश हुई तो आपको बताते हैं कि आखिर कम बारिश वाले जिले कौन से हैं जहां पर कम बारिश हुई है तो इनमें लखनव, कानपुर्णगर, वारानसी, अयोध्या, और आगरा ये 5 जिले ऐसे हैं जहां पर कम बारिश हुई है लखनव में 477.5 mm ही बारिश हुई, कानपुर्णगर में 409 mm, अयोध्या में 576 mm बारिश हुई तो ये सामाने से कम है लेकिन कुछ जिले ऐसे हैं जहाँ पर जरूरत से जादा बारिश है इसमें महराज गंज, खीरी, चित्रकूट, शावस्ती और गोरकपुर शामल है आपको बता दे कि गोरकपुर में भी बार्ज जैसे हालात हैं और यहाँ पर सामाने से जादा बारिश होने से हालात बिगड़ गए हैं वहीं प्रदेश के अगर बात करें तो मौनसूर सामाने हैं पिशले 24 गंटे में कई स्थानों पर हलकी से लिका सामाने बारिश हुई गरत चमक के साथ बहुचारे पड़ी तो पश्मी अंचल की कुछ जिलों में हलकी फुलकी बारिश हुई वह आपको बता दे कि कई सुखे जैसे हालात हैं राजणी लखनाओ, सीतापुर, हर्दोई, समेट, मंडल के जादہ तो जिलों में सुखे जैसे हालात हैं लखनव में इस साल अच्छी बारिश की चेतावनी जारी की गई थी लेकिन मौनसून उतना ज़ादा नहीं बरसा इसके कारण लखनव के साथ सीतापूर, हरदोई, उन्नाव, राय बरेली में और सत से कम बारिश हुई हैं सामने से कम बारिश होने के कारण ये जिले सूखे की चपेड में है चलिए जानते हैं कि कहां कहां पर हालात बिगड़ गए हैं तेज बारिश हुई है तो आपको बता दे कि सिधार्त नगर गोरकपूर ये दो ऐसे जिले हैं जहां पर बार से हालात काफी जादा खराब हो गए हैं यहां पर सामाने से जादा बारिश ने लोगों की मुश्किले बढ़ा दी हैं चली जानते हैं कि आगे मौसम कैसा रहेगा तो मौसम विग्यानिकों के मताबिक पूरे भारत के गंगा के मैदानी इलाकों में हवाएं बदल जाएंगी और दिल्ली एंसियार के साथ इस शेत्र में हवाएं चलेंगी जिसके कारण 9 सितंबर के आसपास दिल्ली और एंसियार में फिर से अच्छी बारिश की उमीद है उतर प्रदेश में भी 9 सितंबर से अच्छी बारिश की उमीद है और 9 सितंबर तक बारिश का ये सिलसला जारी रहेगा बागी सभी जलों में मौसम पहले की तरह सामाने रहेगा हर दिन मौसम से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही आप न्यूस को कहां से देख नहीं हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं और एक प्यारा सा लाइक कर दें धन्यवाद